भाई का जो सॉन्ग का टाइटल है वो ये है, गोर बानी राजा करिया हो जाए, ठीक है। तो हम इस टाइटल को चेंज करेंगे। सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मेरा नाम बहुल कुमार और आप देख रहे हैं Gyan tech support YouTube channel. So दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से फुल एचडी एल्बम poster को आप कैसे बना सकते हैं, जो कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं इस तरह का पोस्टर अपने मोबाइल फ़ोन से बनाना तो इस वीडियो को जो है एंड तक जरूर देखना होगा। तो दोस्तों सारा कुछ बताना इस वीडियो में, तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहें और इस चैनल पर नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि मैं इस चैनल पे इसी तरह का वीडियो लाता ही रहता हूँ। तो चलिए चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे, उसके बाद आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं। सो दोस्तों फाइनली मैं आ चुका अपने मोबाइल की स्क्रीन पे और यहाँ से सबसे पहले आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा, ये सर्च का आइकन है जिस पे, ठीक है आपको। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सर्च करना होगा एस के, यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ एस के एडिशन जमुई, ठीक है। तो यहाँ पे एस के एडिशन जमुई सर्च कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं एस के एडिशन जमुई सर्च कर लिया हूँ। सर्च करने के बाद भाई के चैनल के अंदर हम जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ आना होगा और यहाँ से आपको वीडियो वाले सेक्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। वीडियो वाले सेक्शन पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है भाई ने बहुत सारे जो है पीएलपी फाइल अपलोड करके रखा अपने चैनल पे, आप देख सकते हैं। आपको यहाँ से जो भी पीएलपी फाइल समझ में आता है, यानी जो भी आपको अच्छा लगता है वो सिंपली आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ये वाला जो है पीएलपी फाइल डाउनलोड करता हूँ और आपको आगे बताता हूँ, ठीक है। तो ये वाला मैं पीएलपी फाइल डाउनलोड कर लेता हूँ और इस वीडियो पे आप सिंपली क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको जो है यहाँ पे भाई ने इस पीएलपी फाइल में पासवर्ड लगा के रखा है, तो वीडियो का पूरा देखेंगे तो भाई का जो पासवर्ड है इस पीएलपी फाइल का वो मिल जाएगा आपको, ठीक है। इतना करने के बाद डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद वो पासवर्ड देखना है और पासवर्ड देखने के बाद इस पीएलपी फाइल को आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है, ठीक है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको ओपन करना होगा पिक्सल लैब, ठीक है। तो यहाँ पे हम पिक्सल लैब ओपन कर लेते हैं। पिक्सल लैब ओपन करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा इस थ्री डॉट पे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे आपको मिलेगा पीएलपी फाइल, ठीक है, ओपन पीएलपी फाइल। तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है मैंने ऑलरेडी पहले से ही इसको ऐड करके रखा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे हम फिर से ऐड करेंगे तो उसके लिए यहाँ पे आपको क्लिक करना है पीएलपी पे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों एक बार ये जो एरो है ना, इस पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है, इस एरो पे। तो यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो हमारा फाइल मैनेजर है वो ओपन हो चुका है और उस पीएलपी फाइल को हम ढूंढते हैं कि कहाँ पे है, ठीक है। तो ये जो पीएलपी फाइल है दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको नीचे की तरफ दिख रहा होगा, ठीक है। तो सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है ओपन एंड ऐड पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं।
और एक बार ये फिर से ऐड हो जाएगा और ओपन हो जाएगा, आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे फाइनली ये ऐड भी हो चुका है और ओपन भी हो चुका है। उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे पहले भी मैंने इसको ऐड करके रखा है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दो दो दिख रहा होगा, एक तो ये पहले ऐड किया था और ये दूसरा ये जो कि अभी हम मैंने ऐड किया है, ठीक है। तो सबसे पहले किसी भी पीएलपी फाइल को आपको सिंपली ऐड कर लेना होगा। यहाँ पे मैं ऐड कर चुका हूँ। ऐड करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या होगा, यहाँ पे जो भी ये बैकग्राउंड दिख रहा है मैं आपको दिखा देता हूँ सबसे पहले यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ दोस्तों। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सबको पहले हम डिसेबल कर देते हैं, आपको दिखाते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं सबको डिसेबल कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं सभी कुछ डिसेबल हो चुका है। यहाँ पे दोस्तों सिंपली आपको सिर्फ क्या दिखेगा, बैकग्राउंड, जो कि एक गर्ल का है और बहुत ही अच्छा जो है भाई ने ये बैकग्राउंड को बनाया है। तो आप चाहें तो भाई का सपोर्ट कर सकते हैं, लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सिर्फ हमारे पास बैकग्राउंड रहा है। तो यहाँ पे हमको एडिट क्या करना होगा, यहाँ पे एडिट करना होगा क्योंकि ये जो भाई का जो सॉन्ग का टाइटल वो कुछ और है और हम किसी और सॉन्ग में भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सभी को यहाँ पे क्लिक करके इस इनेबल करेंगे। ये जो आइकन दिख रहा है इस पर क्लिक करके सभी को हम सबसे पहले इनेबल कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम इनेबल कर लेते हैं और भाई का सॉन्ग का जो टाइटल है उसको हम चेंज करेंगे। भाई का जो सॉन्ग का टाइटल है वो ये है, गोर बानी राजा करिया हो जाए, ठीक है। तो हम इस टाइटल को चेंज करेंगे और उसके अलावा यहाँ पे जो लिखा हुआ कृष्णा म्यूजिक, ठीक है, और यहाँ पे भी लिखा हुआ कृष्णा म्यूजिक आजमगढ़, ये सब चीज़ों को हम चेंज करेंगे। और यहाँ पे चाहें तो खुद का फिर फ़ोटो भी लगा सकते हैं या फिर आप अपने चैनल का लोगो भी लगा सकते हैं और जो चाहें यहाँ पे आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना होगा, जैसे कि ये जो मुझे टाइटल दिख रहा है इसको हमको चेंज करना है क्योंकि ये जो टाइटल है भाई का अलग सॉन्ग का है और हम इस poster को जो है यूज करेंगे अलग सॉन्ग में, ठीक है। तो हमें तो ये जो है टाइटल हमें चेंज करना पड़ेगा सॉन्ग का। तो उसके लिए आपको दोस्तों यहाँ पे क्लिक करना होगा, ये जो आइकन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है आपको ढूंढना होगा, तो ये वाला है, आप देख सकते हैं। तो इसको हम क्या करेंगे, अनलॉक करेंगे। अनलॉक करने के बाद यहाँ पे हम बैक आते हैं और ये जो टाइटल है इस पर हम डबल क्लिक करते हैं। डबल क्लिक करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि दोस्तों ये जो आपको यहाँ पे जो फॉन्ट दिख रहा है, ये जो आपको दिख रहा है, ये जो सॉन्ग का टाइटल है वो जो है कि एक हिंदी फॉन्ट में लिखा गया है, ठीक है। और आपके पास अगर हिंदी फॉन्ट नहीं है तो आप इस तरह का जो है इस तरह का जो टाइटल है वो आप नहीं लिख सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास हिंदी फॉन्ट है तो आप इस तरह का टाइटल लिख सकते हैं। और अगर आपको अगर आपके पास अगर इस तरह का जो फॉन्ट नहीं है, यानी हिंदी फॉन्ट आपके पास नहीं है, तो मैं अपने चैनल पे अपलोड करके रखा हूँ, तो उसे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करके आप इसे यूज कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ और मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये जो आपको हिंदी का जो लेटर दिख रहा है, यानी ये जो टाइटल दिख रहा है, इसमें जो है हम लोग इसका यूनिक कोड निकालते हैं। अगर किसी भी हिंदी फ़ॉन्ट को आप यूज करेंगे तो उसका एक यूनिक कोड निकालना पड़ेगा, तभी इस तरह का जो है आप डिज़ाइन कर सकते हैं हिंदी वर्ड में, ठीक है। तो उसके लिए आपको जो है उसका जो फॉन्ट होता है उसका यूनिक कोड निकालना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। तो अगर यूनिक कोड आपको निकालना नहीं आता तो उसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना कर रखा है, जिसका लिंक दे दिया हूँ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। उस वीडियो को देखने के बाद आप आसानी से किसी भी हिंदी फ़ॉन्ट का आप यूनिक कोड निकाल सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो है मैंने हिंदी फ़ॉन्ट का जो है यूनिक कोड वो मैं निकाल के रखा हूँ। तो अभी हम क्या करेंगे, ये जो ये जो आप यहाँ पे जो टाइटल दिख रहा है इसे हम बंद करते हैं और जो दिख रहा है वहाँ पे हम कुछ कुछ को यहाँ पे हम डिसेबल कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दो टाइटल को इसका डिसेबल कर दिया हूँ, सिर्फ ये बच रहा है राजा करिया हो जाए, ठीक है, राजा करिया। तो हम इस पर डबल टैप करेंगे। डबल टैप जैसे मैं करूँगा तो यहाँ पे ये जो बॉक्स है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे हम इसको रिमूव कर देंगे। उसके अलावा यहाँ पे हम पेस्ट कर देंगे, ठीक है। जो मेरा टाइटल है सॉन्ग का उसे हम पेस्ट कर देते हैं, डन कर देते हैं और ओके कर देते हैं, ठीक है। ओके करने के बाद ये फिर से वही आ गया, फिर से हम यहाँ से पेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं पेस्ट किया, ओके किया और यहाँ पे हमारा आ चुका है, ठीक है। आप देख सकते हैं हमारा जो फ़ॉन्ट है कोई और है, यानी जो मैं यूनिक कोड जो निकाला हूँ वो किसी और फ़ॉन्ट का निकाला हूँ और यहाँ पे भाई जो यूज किया था वो कोई और फ़ॉन्ट था, ठीक है। तो हम उसी फ़ॉन्ट में इसको चेंज करेंगे। तो चेंज करने के लिए यहाँ पे सेकंड नंबर का जो ऑप्शन है इस पर हम आएंगे और आने के बाद यहाँ पे ढूंढेंगे ए बी फ़ॉन्ट, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ए बी फ़ॉन्ट है, तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम जाएंगे फ़ॉन्ट पे और जो मेरा फ़ॉन्ट है हम उसे सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा फ़ॉन्ट सेलेक्ट हो चुका है और आप देख सकते हैं इस ये जो फ़ॉन्ट है उसमें मैंने लिखा था लाल घाघरा, ठीक है। तो इस तरह से जो है इसे आप कॉपी कर सकते हैं, यहाँ पे कॉपी भी कर लेते हैं और कॉपी पे क्लिक करते हैं। यहाँ पे दो हो चुका है, एक में हम लाल रखेंगे और एक में हम घाघरा रखेंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे हम इसे आगे वाला का रिमूव कर देते हैं और यहाँ पे मेरे पास सिर्फ घाघरा रहा है और इसमें मैं घाघरा का रिमूव कर देता हूँ यहाँ से, ठीक है। और यहाँ पे हमारा हो चुका है लाल घाघरा। और इसका आप कलर चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, इसे आप सेट कर सकते हैं, इसे कोई दिक्कत नहीं है। आप अपने अकॉर्डिंग इसे जहाँ चाहे जैसे चाहें उसे सेट कर सकते हैं, जो भी यहाँ पे लिखना चाहें वो लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप चाहें तो इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, मैं आपको बता देता हूँ कि कलर चेंज कैसे करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको ये जो सेकंड नंबर का ऑप्शन मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले किसी भी ये जो यहाँ पे जो टाइटल लिखा है इस टाइटल पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे सेकंड नंबर का ऑप्शन पे क्लिक करना है ए पे। उसके बाद यहाँ पे आपको कलर मिलेगा, ठीक है, यहाँ पे कलर, तो इस पर इस कलर पे क्लिक कर लेना है। कलर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ये जो सेकंड नंबर का जो ऑप्शन लिखा है ग्रेडियंट, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद कुछ इस टाइप से आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप चाहें तो यहाँ पे जो भी कलर चाहें तो सेलेक्ट कर सकते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसे बना भी सकते हैं और जो कलर इसमें डाला हुआ है आप उसे भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हम बैक आते हैं, यहाँ पे हम कलर चेंज नहीं करेंगे, सिर्फ आपको दिखा रहे थे हम। उसके अलावा यहाँ पे और कुछ लिखना चाहते हैं तो आपको कुछ नहीं करना है, जैसे कि यहाँ पे आपको क्लिक करना है यहाँ पे, और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे जो है टेक्स्ट आपको ले लेना है, ठीक है। टेक्स्ट लेना है। टेक्स्ट लेने के बाद यहाँ पे कुछ भी आप लिख सकते हैं, ठीक है, जो चाहे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे लिख सकते हैं, या फिर आप इसे डिलीट करके और यहाँ पे जो लिखा हुआ है ये कृष्णा म्यूजिक, तो इस पर आपको क्लिक करके और इसे जो है हम पहले तो इनेबल कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने इनेबल किया ये, और यहाँ पे ढूंढते हैं कहाँ पे लिखा हुआ ये वाला है, ठीक है। तो इसे हम इनेबल कर लेते हैं और इसको हम एडिट कर लेते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ कृष्णा म्यूजिक आजमगढ़, तो हम यहाँ पे इसको हटा देते हैं और यहाँ पे हम कुछ और लिख लेते हैं। जैसे कि मैं लिख लेता हूँ डीजे और सतीश, यहाँ पे लिख लिया डीजे सतीश राज, इतना मैं लिख लेता हूँ, ओके कर देता हूँ, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है ये जो यहाँ पे मैं जो लिखा हुआ था वो चेंज हो चुका है। तो इसी तरह से आप किसी भी चीज़ को यहाँ पे ऐड भी कर सकते हैं और चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिर्फ आपको क्या करना होगा, इस सॉन्ग का टाइटल है उसे चेंज करना होगा, ठीक है दोस्तों। इस सॉन्ग का टाइटल को चेंज करना होगा। और ये जो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये सब जो इंग्लिश में लिखा हुआ है, जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ Bhojpuri trending trending song mix twenty twenty two, तो कुछ इस टाइप से लिखा हुआ है। उसके अलावा यहाँ पे आप सिंगर का नाम लिख सकते हैं। तो इसी तरह जो आप किसी का भी पीएलपी फाइल यूज करके आप अच्छा खासा आप अपने पोस्टर को डिजाइन कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आप किसी भी तरह का पीएनजी भी ऐड कर सकते हैं और बहुत कुछ यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। सारा कुछ सेट होने के बाद आपको करना क्या है, जैसे कि सारा कुछ एडिट कर लिए यहाँ पे, ठीक है, सारा कुछ एडिट कर लिए, जैसे कि यहाँ पे सॉन्ग का टाइटल और यहाँ पे नेम और यहाँ पे जो भी है चैनल नेम, ये सब सारा कुछ एडिट करने के बाद आपको सेव करना है। सेव करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे इस आइकन पे क्लिक करना होगा, शेयर का आइकन पे। शेयर का आइकन पे क्लिक करने के बाद फर्स्ट वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कर देना है पीएनजी, ठीक है। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं पीएनजी। पीएनजी करने के बाद उसके बाद यहाँ पे कस्टम पे क्लिक करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको कस्टम पे क्लिक करना है और कस्टम यहाँ जैसे कि यहाँ पे डिफ़ॉल्ट था तो यहाँ पे कस्टम रहेगा। कस्टम पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे की तरफ आना और यहाँ पे आपको अल्ट्रा पे क्लिक कर देना है। अल्ट्रा पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सेव टू गैलरी कर लेना है, ठीक है। जैसे आप सेव टू गैलरी करेंगे ये जो सॉन्ग का पोस्टर है वो आपके गैलरी में सेव हो जाएगा, ठीक है। और सेव हो जाएगा और आप इसे कहीं पे भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया, पसंद आया तो लाइक करें और इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि मैं इस चैनल पे इसी तरह का वीडियो लाता ही रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।